Hello everyone, welcome back to Select IAS. दोस्तों, आप सभी का Environment की Current Affairs क्लास में स्वागत है। आज की वीडियो में हम Environment से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है Atlantification. Atlantification क्या है, यह पर्यावरण से किस प्रकार से जुड़ा हुआ है और यह आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कैसे इंपॉर्टेंट है, तो आज की क्लास में हम समझने वाले हैं Atlantification को। चलिए फिर शुरू करते हैं। देखिए, Atlantification क्या है। Atlantification आर्कटिक महासागर को अधिक खारा और गर्म बना रहा है। सरल शब्दों में कहें तो आर्कटिक में अटलांटिक जल का बढ़ता प्रभाव ही Atlantification है। इस प्रक्रिया के तहत अटलांटिक महासागर के गर्म जल की काफी मात्रा आर्कटिक महासागर में पहुंच रही है। इससे आर्कटिक महासागर के निकट अवस्थित बैरेंट सागर के कुछ भाग में Atlantification देखने को मिल रहा है। तो Atlantification क्या है? Atlantification आर्कटिक महासागर को अधिक खारा और गर्म बना रहा है क्योंकि आर्कटिक महासागर में अटलांटिक महासागर का जल पहुंच रहा है। आर्कटिक महासागर की ऊपरी परत सामान्यतः समुद्री हिमावरण से ढकी होती है। इस हिमावरण के नीचे ठंडे ताजे जल की परत मौजूद होती है। इस परत के नीचे अटलांटिक महासागर से तुलनात्मक रूप से गर्म और खारे जल की आपूर्ति होती रहती है। जलीय लवणता में मौजूद इस अंतर के परिणाम स्वरूप ठंडे ताजे जल की परत और गर्म व खारे जल की परत आपस में नहीं मिलती है। इससे ठंडे ताजे जल की परत के ऊपर मौजूद हिमावरण अटलांटिक से आने वाले गर्म जल के संपर्क में नहीं आता है और हिमावरण पिघलने से बचा रहता है। हालांकि हाल के दशकों में आर्कटिक हिमावरण में तेजी से गिरावट यानी कि पिघलने के कारण आर्कटिक महासागर में मौजूद जल की अलग-अलग परतें आपस में मिल रही हैं। इससे Atlantification को बढ़ावा मिल रहा है। Atlantification की प्रक्रिया शुरू होने से आर्कटिक हिमावरण और अधिक तेजी से पिघलने लगता है। इससे Atlantification का स्तर बढ़ता जाता है। शोधकर्ताओं का मानना है कि Atlantification के लिए आर्कटिक द्विध्रुव नामक एक प्रक्रिया उत्तरदायी है। इस प्रक्रिया के तहत उत्तरी अमेरिका के ऊपर प्रति चक्रवाती पवनों और यूरेशिया के ऊपर चक्रवाती पवनों की मौजूदगी होती है। आर्कटिक द्विध्रुव की स्थिति लगभग पंद्रह साल के चक्र में परस्पर बदलती रहती है। आर्कटिक द्विध्रुव का धनात्मक चरण यह फ्रेम स्ट्रेट से होते हुए आर्कटिक में अटलांटिक जल को पहुंचने से रोककर आर्कटिक हिमावरण के पिघलने की दर को धीमा करने में योगदान देता है। इसके अलावा आर्कटिक द्विध्रुव का ऋणात्मक चरण, इससे आर्कटिक हिमावरण के पिघलने की दर और तेज हो जाती है। तो यहाँ पर आपने देखा आर्कटिक द्विध्रुव का धनात्मक चरण क्या है और ऋणात्मक चरण क्या है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हमने समझा Atlantification क्या है। यहाँ से आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आएगा कि Atlantification क्या है। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.